हलो बच्चों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं आज मैं आपके लिए लाया हूँ क्लास नाइन्थ का वर्क और एनर्जी का होल्स लेशन के जो नुमेरकल और एक्सरसाइज है उसके सेलूशन लाया हूँ अब जो निक्ष्ड कुष्चन है हमारा तो आंसर होगा अगर हमने किसी आप्चेक्ट पर डिस्प्लेसमेंट फोर्स अप्लाई किया और डिस्प्लेसमेंट हुआ इन दि डारेक्शन आप फोर्स में दैन भी से आप जहें वर्क इज डन अब जो थर्ड कुश्यन है हमारा राइट एन एक्स्प्रेशन पॉर्डी वर्क डन फोर्स एजेक्टिंग ओन अबजेक्ट इन दारेक्शन आफ इट्स डिस्प्लेस्मेंट सल्यूसन में क्या होगा वर्क डन इकल टू फोर्स इंटू डिस्प्लेस्मेंट डवलो इकल टू क्या होगा एफ इंटू एस यूनिट आफ वर्क जूल और या इसको हम ब्रैकेट में न्यूटन मीटर भी कह सकते हैं क्योंकि वन जूल जो है वो न्यूटन मीटर के एक्वल होता है नेक्स्ट कुस्चन है मारा अपियर अब लग एक्जाट ए फोर्स आफ वन फोर्टी न्यूटन आने प्लाओ दा फिल्ड बिइंग प्लाओ इस फिप्टीन मीटर लॉंग how much work is done plowing the length of the field solution में क्या होगा force equal to 140 field plot equal to 15 meter work done to plowing the field बराबर force into displacement w equal to f into d w equal to 140 into 15 multiply करेंगे तो आजएगा 2100 newton meter या इसको हम 2100 joule कह सकते हैं जो next question है हमारा वो है एन अब्जेक्ट आफ मास 15 केजी मूविंग भी थे यूनिफॉर्म विलोश्टी आफ 4 मीटर पर सेकंड वाट इज दी कानेटिक एनरजी पॉसेज बाई दी आब्जेक्ट सल्यूशन में मास आफ आब्जेक्ट हमें 15 केजी दिया है विलोश्टी आफ दी आब्जेक्ट भी 4 मीटर पर सेकंड है तो कानेटिक एनरजी इकल टू हाफ में स्कॉाइर इकल टू हाफ इंटू 15 इंटू 4 इंटू 4 तो 2 अंजा 2 तो 2 तूजा 4 तो क्या होगा 15 इंटू 4 तूजा 8 परावर 120 जूल दा कानेटिक एनरजी आफ दी आब्जेक्ट इज 120 जूल नेक्स्ट कुस्टन है एन आब्जेक्ट आफ मास 12 केजी इज एट सर्टेन हाइट अबब दी ग्राउंड इप दी पोटेंशल एनरजी आफ दी आब्जेक्ट 148 जूल फाइंड दी हाइट विच आब्जेक्ट इज विच रस्पेक्ट टू दा ग्राउंड तो जी इकल टू 10 मिटर पर सेकेंड स्कॉयर है सल्यूसन है मास आफ दी आब्जेक्ट M इकल टू 12 केजी पोटेंशल एनरजी 480 जूल EP बराबर क्या है MGH और 480 बराबर है 12 इंटू 10 इंटू H M 12 है G 10 है तो H बराबर क्या हो जाएगा 480 अपाउन 120 सॉल करेंगे 4 आएगा H बराबर 4 मीटर तो जो हापचट की हाइट होगी वो 4 मीटर होगी ग्राउंड से Next question is what is the work to be done Increase the velocity of a car from 30 km per hour to 60 km per hour If the mass of the car 1500 kg Solution में mass of the car हमें 1500 kg दिया Initial velocity of car 30 km per hour इसको जब हम car की speed को मीटर पर सेकंड में convert करेंगे तो 30 इंटू 1000 अपाँ 60 इंटू 60 Solve करेंगे 25 अपां 3 मीटर पर सेकंड अब जो final velocity है car वो 60 km पर आवर दिया है और जब इसको हम change करेंगे find the velocity of car in final velocity of car in meter per second change करेंगे 60 into 5 by 10 तो आजाएगा 50 upon 3 meter per second अब initial kinetic energy क्या है half m u square put करेंगे तो 1 by 2 into 1500 into 25 by 3 into 25 by 3 solve करके आएगा answer हमारा 156250 upon 3 joule और ये होगी हमारी initial kinetic energy of car जो final kinetic energy आप दी car है half m v square तो क्या होगा 1 by 2 into 1500 into 50 by 3 into 50 by 3 3 उन्जा 3, 3, 5, 15, 0, 2 उन्जा 2 और ये कटेगा 25 आजाएगा अब ये क्या हो जाएगा 625 और यहाँ पर 30 जीरो इसके आगे लग जाएगे upon 3 joule तो ये final kinetic energy हो गई the work done by car बराबर क्या होगा जो final kinetic energy है और initial kinetic energy इसका difference find करेंगे तो 62,000 625 के आगे 30 upon 3 minus 15, 625, 0 upon 3 दोनों का difference LCM same है जब दोनों को minus करेंगे तो आजाएगा 46, 8, 7, 5, 0 upon 3 solve करेंगे तो आजाएगा 15, 625, 0 joule या इसको हम कह सकते हैं 156,250 joule तो यह हमारा कार के ओपर वर्क होगा next question is the kinetic energy of an object of mass moving with velocity of 5 meter per second is 25 joule what will be its kinetic energy when its velocity is doubled and what will be its kinetic energy when its velocity is increased three times solution में क्या होगा initial velocity है 5 meter per second mass of object find करना है kinetic energy बराबर 25 joule दिया है 2k बराबर half m u square put करेंगे 25 u equal to half into m into 5 into 5 u की value 5 दिये तो 5 into 5 25 इधर आएगा divide हो जाएगा यह इधर जाएगा multiply 2 into 25 upon 5 into 5 बराबर m अब m बराबर कितना हो गया 5 पंजा 5, 5, 5, 25, 5, 5, 5, 5, 5 m बराबर 2 kg अब उसके बाद क्या होगा जब हम लिखेंगे when velocity is doubled तो क्या होगा v equal to 2 into 5 बराबर 10 meter per second तो kinetic energy क्या होगी half m v square half into 2 into 10 into 10 तो solve करके आएगा 100 joule तो इसका अंसर होगा कि जब हम velocity को double करेंगे तब kinetic energy 4 times हो जाएगी when velocity 3 times तो v equal to 3 into 5 बराब 15 meter per second kinetic energy बराबर half m v square तो 1 by 2 into 2 into 15 का square तो 2 into 2 into 2 15 का square कितना होगा 225 joule तो इसका अंसर होगा when velocity 3 times the energy become 9 times अब next question है हमारा find the energy possessed by an object half mass 10 kg when it is a height of 6 meter above the ground G बराबर 9.8 meter per second square solution में क्या होगा mass of the object M बराबर 10 kg displacement H बराबर 6 meter acceleration due to gravity G बराबर 9.8 meter per second square potential energy MGH अब E P बराबर होगा 10 into 9.6 बराबर 588 joule तो यह होगी हमारी potential energy क्या आएगी 588 joule होगी next important question है two girls of each weight 400 newton climb up a rope through a height of 8 meter we name the girl A and other girl B girl A takes 20 second while B takes 50 second to accomplish this task what is the power expanded by each girl for girl A तो क्या होगा weight of girl मतलब W W हमारा M G के एक को लोता बराबर 400 newton displacement H बराबर 8 meter time taken बराबर 20 second power expanded by girl A बराबर work done upon taken time तो M G H upon T बराबर क्या होगा 400 into 8 400 M G है H हमारा 8 है upon 20 solve करेंगे 20 20 cut के 400 20 आएगा 20 8 160 तो यह क्या होगा 20 8 160 Watt यह हमारा power होगी girl A की अब बात करते हैं girl B की girl B time taken बराबर 50 second power expanded by girl B बराबर M G H upon T तो M G है 400 H रहेगा 8 और time ले रहे है 50 second 0 से 0 अब answer में क्या होगा जो power expanded by girl A है 160 Watt है power expanded by girl B 64 Watt है अब इसमें हमसे पूछा गया है कि कौन सी girl ज्यादा power contain करती है तो इसमें power जो है वो A girl की ज्यादा है यह हमारा answer होगा question है हमारा next अब आप मास 15 kg रन से आप इस्टेर केस आप 45 step in 9 seconds इप दी हाइट आप इस इस्टेप इस 15 में सेंटी मिटर find इस पावर टेकन हैं में जी लेना है 10 मिटर पर सेकंड स्कॉर्ड solution में क्या होगा वेट आप दी आप इस्टेर केस 45 cm मतलब 45 step है टोटल उसमें 15 upon 100 क्योंकि एक step की जो length है height है वो 15 cm है 100 से डिवाइट करा देंगे तो मीटर में convert हो जाएगा तो solve करके answer आएगा 675 upon 100 दो डिजिट पहले point लग जाएगा तो total height आएगी 6.75 मीटर अब time taken to climb बराबर है 9 seconds अब जब इसकी power find करेंगे बवाइगी तो mgh upon t mg है mg है हमारा 500 और h है 6.75 और t है 9 solve करेंगे तो 500 into 0.75 आएगा और उसको जब solve करेंगे तो आजाएगा हमारा 375 watt अब यह हमारा answer होगा next question है electric bulb of 60 watt is used for 6 hour per day calculate the unit of energy consumed in one day by the bulb solution में क्या होगा power of bulb 60 watt है इसको change करेंगे तो 0.06 kilowatt time used बराबर 6 hour अब energy consumed in one day बराबर power into time taken बराबर 0.06 into 6 बराबर 0.36 kilowatt hour यह इसको हम पता है कि एक kilowatt hour में एक unit होती तो इसको unit भी कह सकते हैं अब पूछा गया है कि energy consumed होगी बल्फ के द्वारा तो वो होगी 0.36 unit यह हमारा answer होगा तो यहाँ पर जो है हमारे जो example के extra question थे उस हम आपत होते हैं exercise के question को बारे में बात करते हैं exercise का जो है हमारा first question है वो क्या है एक्सर्साइज का जो first question है हमारा look at the activity listed below reason of whether or not work is done in the light light of your understanding of the term work suma is swimming in a pond second है a donkey is carrying a load on its back a windmill is lifting water from a well a green plant is carrying out photosynthesis a engine is pulling a train a food grain is getting dried in the sun a cell boat is moving due to wind energy अब इसके solution में क्या होगा first होगा हमारा suma is swimming in a pond तो यहाँ पर जो है swimming कर रही है तो एक स्थान से दूसरे स्थान जाएगी मतलब hair displacement occur so work is done अब second है a donkey is carrying a load on its back तो यहाँ पर क्या है जो donkey जो है वो बोजे को अपनी पीट पे ले करके चल रहा है तो displacement नहीं हो रहा है क्योंकि जहाँ पर उसकी पीट पर है वहीं पर है तो work is not done तीसरा है green plant carrying out photosynthesis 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 के दारां के अवल energy absorb हो करके solar energy chemical energy में convert हो जाती है तो कोई displacement नहीं हो रहा है तो work is not done अब windmill is lifting water from well तो यहाँ पर displacement हो रहा है तो work क्या होगा work is done क्योंकि पानी को windmill क्या कर रही है उठा रही है तो यहाँ पर work क्या हो रहा है work is done iron engine is pulling a train here displacement हो रहा है displacement occur so work is done क्योंकि engine क्या कर रहा है train को खीच रहा है अब food grains are getting dried in the sun here no displacement occur so work is not done अब last question है हमारा a cell boat is moving due to wind energy here displacement occur so work is done तो यह हमारे answer होगे question number two an object thrown at a certain angle to the ground moves in a curve path and falls back to the ground the initial and the final path of the object lie in the same horizontal line what is the work done by the object of the gravity on the object answer में इसके क्या होगा कि the final and initial point of the path of the object दोनों क्या है same horizontal line में situated है here displacement against gravity is zero क्योंकि जब दोनों same line में है तो gravity के अगेंस्ट gravity के अगेंस्ट क्या है displacement zero है so the work done by the force of gravity on the object is also zero next question a battery light bulb described the energy change involved in this process solution में क्या होगा a battery light bulb here the energy changes involved in this process first क्या होगा chemical energy हमारे बैटरी में है अब बैटरी से क्या है electrical energy पास होगी तो पहले बैटरी chemical से electrical में convert हुई अब electrical से क्या होगी light energy में convert होगा और light के साथ साथ थोड़ी बहुत heat भी produce होती है तो जो energy पास होने का क्राम होगा वो इसके according होगा यह हमारा answer question number four है certain force acting on a 20 kg mass changes its velocity from 5 meter per second to 2 meter per second calculate the work done by the force अब इसका solution क्या होगा mass आप an object 20 kg initial velocity 5 meter per second final velocity 2 meter per second work done question mark है work done by an object बराबर half M bracket ने V square minus U square w equal to क्या होगा 1 by 2 into 20 2 का square minus 5 का square 202 to 10 to 20 10 रहेगा 2 का square 4 minus 25 बराबर क्या होगा 10 into minus 21 बराबर minus 200 Joule अब जो minus 200 Joule है मतलब negative sign ये denote करता है कि work क्या हुआ है opposite direction में हुआ है question number five है a mass of 10 kg is it a point on a table it is more to a point B if the line joining A and B is horizontal what is the work done on the object by gravitational force explain your answer solution में क्या होगा here the line joining A and B is horizontal displacement against gravity is zero so the work done on the object by gravitational force is also zero question number six the potential energy of a freely falling object decreases progressively does this violate the law of conservation of energy why question number six cancer over no the process does not violate the law of conservation of energy this is because when the body falls from height then its potential energy changes into kinetic energy progressively a decrease in the potential energy is equal to an increase in the kinetic energy of the body question number seven है what are the various energy transformations that occur when you are riding a bicycle answer में the various energy transformation answer में होगा the various energy transformation that occur when you are riding a bicycle given below the riding the rider muscular energy is converted into heat energy and the bicycle kinetic energy while riding a bicycle rider's body is heated by heat energy question number eight है does the transfer of energy take place when you push a huge rock with all your might and fail to move it where is the energy you spend going up here from the conservation of energy we know that energy can neither be created nor destroyed it can only be transformed from one form to another form while pushing a huge stationary rock while pushing a huge stationary rock there is no transfer of muscular energy to the heavy rock take place the energy is instead of converted into heat energy making the body hot so there is no loss of energy hence as there is no movement so no work is done and the law of conservation of energy is not violated question number nine amara certain household has consumed 200 unit of energy during a month how much energy in this joule solution में क्या होगा इसके कि यहां पर दिया है in one month can consume energy by household बराबर 250 unit one unit बराबर होता है 3.6 into 10 की पावर 6 जूल तो 2500 बराबर 250 into 3.6 into 10 की पावर 6 जूल करेंगे 900 into 10 की पावर 6 यह पॉइंट इधर से इधर आएगा तो 9 into 10 की पावर 2 into 10 की पावर 6 तो 9 into 10 की पावर 8 जूल यह हमारा answer होगा one month में जो energy consume होगी वो 9 into 10 की पावर 8 जूल होगी कभी कभी पूच लिया जाता है कि one kilowatt hour को जूल में convert करो तो उसको इस तरह से करते हैं one kilowatt hour बराबर one kilowatt into one hour one kilowatt में thousand watt होगे और one hour में 60 into 62 second होगे तो क्या हो जाएगा 36 36 एक दो तीन चार पाँच 36 के आगे पाँजीरो यह जूल हो गया इसको हम लिख सकते हैं 3.6 into 10 की पावर 6 जूल तो इस तरह से हम kilowatt hour को जूल में convert कर लेते हैं question number 10 है an object of mass 40 kg is raised to a height of 5 meter above the ground what is its potential energy if the object is allowed to fall find its kinetic energy when it is half way down solution में mass of object 40 kg दिया हुए height of an object 5 meter है और gravitational acceleration है 10 meter per second square potential energy होगी MGH तो 40 into 5 into 10 हमारी वो 5 meter है और gravitational acceleration है 10 तो आज आएगा 454 20 के आगे 2 0 मतलब 2000 Joule यह energy होगी फिर हम से पूछा गया है जिदी kinetic energy आप दिया item आप दिया half way down तो half way down equal quantity of potential energy and kinetic energy तो kinetic energy आप object क्या हो जाएगा 1000 2000 upon 2 तो आजाएगा 1000 Joule मतलब जो half way पर होगी वो kinetic energy 1000 Joule होगी question number 11 है what is the work done by the force of gravity on a satellite moving around the earth justify your answer solution क्या होगा the satellite moving around the earth in its axis on its axis तो क्या होगा so the work done by the force of gravity on a satellite is zero क्योंकि अपनी axis पर गूम रहा है उसका एक fix orbit है तो gravity क्या है जो work करेगी satellite वो zero होगी question number 12 है can there be displacement of an object in the absence of any external force acting on it think discussing the question with your friends and teacher तो इसका answer होगा solution में if an object are moving under uniform motion मतलब अगर कोई situation possible हो कि उस पर कोई external force work ना करे और object uniform motion में होगा तो ये without any external force displacement possible है लेकिन ऐसा possible इसलिए नहीं है क्योंकि air का friction और surface का friction ये सब अट्मास्पेर में present है question number 13 है a person holds a bundle of a over his head for 30 minutes and get tired he has done some work for not justify your answer solution यहां पर जो है जो परसन है उसने horse किया है bundle को हे को over his head पर hair पर जो परसन है वो tired थक जा रहा है tired हो जा रहा है because the muscular fat is person apply force but no displacement occur so there is no work is done यह हमारा answer होगा next question है हमारा question है हमारा 14 an electric heater is rated 1500 watt how much energy does it use in 10 hour solution में क्या होगा सबसे पहले power of electric heater 1500 watt और इसको हम convert कर देंगे kilowatt में तो पी बराबर आजागा एक दो जीन thousand से डिवाइट करेंगे 1.5 kilowatt taken time बराबर 10 hour अब energy used by electric heater तो खोगा power into time taken तो 1.5 into 10 बराबर 15 kilowatt hour या 15 unit क्योंकि एक kilowatt hour में एक unit होती है अब अगर इसको हमसे पूछ लिया कि यह answer जूल में दू तो हम convert कर देंगे इसको जूल में क्योंकि 1 unit में 3.6 into 10 की power 6 जूल होता है तो 15 unit में क्या होगा 15 unit में होगा 15 into 3.6 into 10 की power 6 जूल तो इसको जब multiply करा देंगे तो आ जाएगा 54.10 की power 0 into 10 की power 6 यह 5.4 into 10 की power 7 जूल यह हमारा answer होगा question number 15 है हमारा illustrate the law of conservation of energy by discussing the energy change which again when we draw a pendulum bob up to one side and allow it to oscillate why does the bob eventually came to rest what happened to its energy eventually is it violation the law of conservation of energy solution में क्या होगा solution में यहाँ पर सबसे पहले हमने यह diagram ड्रा कर लिया तो यहाँ पर जो mean position से maximum energy मतलब जब इधर यह two position पर आया maximum height होगी potential energy यहाँ पर भी maximum होगी और जब mean से इधर आएगा maximum height पर तो इधर भी maximum potential energy C पर होगी अब यह जो इसकी mean position है तो in the given pendulum their cases points to be discussed at the point B C pendulum bar which is its maximum height so its potential energy is maximum and kinetic energy is zero in this way the total mechanical energy remains constant at the point A pendulum is at its lowest point total potential energy is converted into kinetic energy now the kinetic energy is maximum and potential energy is zero once again the total mechanical energy remains constant यह हमारा यहाँ पर इसका इसके solution में क्या होगा mass of an object Vm है velocity of an object Vb है तो kinetic energy of object क्या होगी half MB square तो यहाँ पर object है half MB square energy so we need energy to bring the object to rest equal equal लेकिन क्या होगी negative sign होगा मतलग minus half MB square के या minus EK के equal negative energy होगी हमें उसको object को rest में लाने के लिए आवस्तिक होगी question number 17 है हमारा calculate the work required to be done to stop a car 1500 kg moving at a velocity 16 km per hour solution में क्या होगा यहाँ पर mass आपके जो car है हमारी 1500 kg है velocity आप a car 16 km per hour है तो velocity आप car in meter per second 5 by 10 से multiply कराएंगे तो solve करके आएगा 50 by 3 meter per second अब हमें जो दिया हुआ है कि work done to stop a car तो यहाँ पर car velocity में है तो इसका अंतलब इसमें सारी kinetic energy होगी तो जो kinetic energy होगी तो उसको हम calculate करेंगे पहले तो EK equal to half MB square value put करेंगे तो half into 1500 into 50 by 3 50 by 3 50 by 3 50 by 15 500 आजाएगा तू से काटेंगे 250 आजाएगा multiply करेंगे तो 30 जीरो और 25 फाइब जा 125 125 फाइब जा 625 तीन जीरो आगे होगे अप on 3 को तो आएगा इसका मतलब है कि जो आंसर आएगा हमारा required energy to stop a car बराबर तो लाइग 8333.33 जूल energy की आविश्टा होगी कार को रोकने के लिए question number 18 है हमारा solution में क्या होगा first तो हम जो है given information के according diagram को डागर लिए a b और c तो in the given figure a required direction west to east क्योंकि हमें work is direction में चाहिए applied force is right angle but no displacement क्योंकि displacement होगा ही नहीं क्योंकि force 90 degree पर apply हो रहा है अगर so work is zero अब जो option b है हमारा in the figure given b required direction west to east है applied force है zero degree angle पर तो यहां पर maximum displacement होगा तो west to east to east means positive work is done अब जो हमारा तीसरा case है उसमें क्या दे रखा है c में in the figure given c required direction west to east and applied force site 180 degree so displacement occur east to west चाहिए हमें west to east और हो रहा है east to west it means negative work is done मतलब जो work हो रहा है वो हमें जो चाहिए उसके negative direction में होगा क्योंकि force की direction यहां पर opposite so हो रही है इसलिए हमारा जो work होगा वो negative direction में होगा question number 19 is sony says that acceleration is in an object could be zero even when several forces are acting on it do you agree with her why solution the acceleration in an object could be zero even several forces are acting on it yes possible I agree with her it is possible when resultant of several forces is zero तभी यह condition possible है यह इसका solution होगा question number 20 है हमारा find the energy in kilowatt hour consumed in 10 hour by 4 device of power 1500 is यहां पर हमें जो device दी है उनकी एक एक प्रतेक की जो power है वो 500 watt है number जो प्रतेक device है वो 10 घंटे काम कर रहा है और हमें यहां calculate करना है कितनी energy is दवरान consume होई क्या होगा number of devices equal to क्या होगा 4 अब power of each device equal to 500 watt अब बराबर क्या होगा इसको 1000 से divide कर देंगे 0.5 kilowatt अब taken time बराबर है 10 hours energy consumed by these device equal to power into time power हमारी दे रखी है 0.5 हमने इसको convert कर लिया है kilowatt में घंटे हमें 4 दिये हैं और 4 devices हैं calculate करेंगे तो इसका आ जाएगा 20 kilowatt hour या 20 unit इसको भी हम लिख सकते हैं क्योंकि 1 kilowatt hour में एक unit होती है तो यह भी लिख सकते हैं और अगर हमसे पूछा जाता है कि जूल में answer दो तो हमें पता है कि 1 kilowatt hour में 10 3.6 into 10 की power 6 जूल होते हैं तो 20 को हों 3.6 into 10 की power 6 जूल से multiply करा देंगे आपन रीचिंग दी ग्राउंड वाट हैपन तो इस कानेटिक एनर्जी सलीशन में क्या होगा यहां पर सलीशन में देखते हैं वी नो दाइट एनर्जी का नाइधर वी क्रेटेट एंड नौर वी डिस्ट्रॉइट इट कैन ओनली वी ट्रांसफर्ट फ्राम वन फार्म हैं कि अनर्जीय एंड सांघ्रज एंट साउन एनर्जी मतलब हीीट और सांघ्रजी में पूरी औरजी में कन वर्ट हो जाएगी ह सद्स वह बॉल र Agriculture आजा में इसको कई बार उपर से नीचे थोड़ा थोड़ा दूरी तक जाए उसके स्टापिंग पोजिशन पर जाए यहीं पर हमारी यह वर्क और एनरजी एक्सरसाइज फिनिस होती है आसा करता हूं कि आपको यह वीडियो आपके एक्जामनेशन के लिए उप्यों की साबित होगी धन्यवाद